मुंबई के रोड पर सन्नाटा पसरा हुआ था आधी रात से जादा का समय हो चुका था कि सन अपनी बाइक को रोड पर भगाय जा रहा था उसकी बाइक के पीछे उसकी पतनी रस्मी बैठी हुई थी क्या तुम बाइक थोड़ा और तेज नहीं चला सकते और कितने तेज चल चलाओंगा ना तो फिर तुम ही कहोगी कि बाइक को थोड़ा धीरे चलाओ कहा था ना तुम से कि संभू काका के यहां अपनी कार से चलते हैं लेकिन पता नहीं तुम्हें बाइक से ट्रैवल करने में कितना मज़ा आता है मुझे कार से कहीं ज्यादा बाइक अच्छी लग होता हो वो अभी वि हमारा ही इतेजार कर रहे होंगे किसन ने इतना कहा ही था कि तभी एक ट्रफ बड़ी ही तेजी से पीछ्य से आता हुआ किसन की पा एक के आगे चलने लागा किसन पाइक का हान बजाने लगा मगर वड़ ट्रन को आगे Ned το FC आ मग दे रहा था अजीब प बोलकर किसन तेज आवाज में बाइक चलाते हुए बोला अरे ओ भाई ट्रक ड्राइवर क्या पहरे हो क्या इतनी देर से हौंड बजा रहा हूं मुझे आगे निकलने के लिए तुम साइट क्यों नहीं दे रहें किसन ने इतना कहा ही था कि तभी वट्रक अचानक से रुक गय उसके अचानक से रुकने से किसन ने बड़ी फूर्ती से बाइक रोकती किसन तुरंद बाइक खड़ी करके सीधे उस ट्रक के पास जाकर गुस्य से बोला अजीब पत्तमीज आत्मी हो तुम इस तरह से अचानक ट्रक रोकते है क्या अगर मैं सही समय पर ब्रेक नहीं दबा तो मेरा सर सीधे तुम्हारे ट्रक से टकड़ा जाता और मेरी पत्नी को भी चोट लग सकती थी अब तुम ट्रक से बाहर आते हो या फिर में ट्रक के अंदर आकर तुम्हारी खबर लूँ तभी एक ट्रक से कूद कर अचानक किसन के सामने आकर खड़ा हो गया और अजीब से अंदाज में किसन को देखने लगा उसकी आखों को देखकर किसन और उसकी पत्नी रस्मी के डर्ग से रोंटे खड़े होने लगे क्या हुआ तुम्हारे मूँ में क्या बर्फ चम गई अब कौन हो तुम पता नहीं तुम्हें देखकर मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि जैस उनने इतना कहा ही था कि दभी उस ट्रक ट्राइवर का चहरा बिलकुल नीला पड़ गया और उसकी आखे बिलकुल सफेद हो गई अचानक ट्रक अपने आप स्टार्ट हो गया और देखते ही देखते रस्मी और किसन को पुचलते हुए वहां से अचानक आयब हो गया वह व दोनों की लासों का मुआइना कर रहा था पहादूर कुछ भी समझ में नहीं आ रहा इन दोनों की लासों को देखकर ऐसा लग रहा है कि इन दोनों को ट्रक ने कुचला है मगर अजीब बात तो यह है कि यहां पर ट्रक के टायरों के निसान तो है ही नहीं हो सकता है साहब कि कोई ट्रक इन दोनों को कहीं और कुचल कर चला गया हो और ट्राइवर ने डर की बज़़ से इन दोनों की लासे यहां फेक दी हो कभी कभी अपना दिमाग का इस्तिमाल भी कर लिया गरो मुर्क तुम्हें पीछे खड़ी हुई बाइक नहीं दिख रही तुम्हें बाइक के टाइरों के निसान नहीं दिख रहे क्या यहां बाइक खड़ी साफ साफ बता रही है कि यह दोनों बाइक से यहां पर आये थे और जहां पर यम्रित अवस्था में पड़े हुए हैं वहां तक यह चल कर आये थे वह सब तो ठीक है सहाब लेकिन यह कैसे पता चलेगा कि यह दोनों है कौन हमें इनके पास से ना तो इनका आईडी कार्ड मिला है और ना ही कोई मोबाइल तब तो इनकी पाइक का नंबर ही हमें बता सकती है कि आखिर यह दोनों कहां रहते हैं तब ही भीड में से एक व्यक्ति इंस्पेक्टर विजे से बोला मैं इस व्यक्ति को जान हुँ सहब यह तो संबू काका का भतीजा किसन है संबू काका यह कौन है यहां नज़्दीक में ही रहते हैं वो एक ट्रांसपोर्टर है ट्रांसपोर्ट चलाते हैं चानकारी देने के लिए धन्यवाद इतना बोलकर इस्पेक्टर विजय हवलदार की और देखकर बोला इन दोनों की लासों को पोश्ट माटम के लिए भेज दो और चलो मेरे साथ कहां पर सहब संभू काका संभू ट्रांसपोर्टर के पास उसे बताना होगा कि उसका भतीजा इस दुनिया में नहीं रहा इस्पेक्टर विजय और हवलदार बहादू संभू ट्रांसपोर्ट में पहुँच गए इस्पेक्टर विजय एक अधेर उम्र के व्यक्ति से बोला जो कि वहाँ पर खड़े दो नव यूवको से कुछ बात चित कर रहा था मुझे इस ट्रांसपोर्ट के मालिक ट्रांसपोर्टर संभू से मिलना है कहिए मेरा ही नाम संभू है मुझे बताते हुए अच्छा तो नहीं लग रहा लेकिन फिर भी आपको बताना तो होगा ही हमें कुछ देर पहले आपके भतीजे किसन की लास यहां से थोड़ी ही दूर रोड पर मिली है और साथ ही वहाँ पर एक स्तरी की लास भी पड़ी हुई है मुझे लगता है वह सायद आपके भतीजे की पत्नी होगी इस्पेक्टर विजे की बात सुनकर संभू अंद विश्वास बड़ी नजरों से इस्पेक्टर विजे की ओर देखने लगा तब ही एक नव यूवक इस्पेक्टर की ओर देखकर बोला आपको जरूर कोई गलत फैमी होई होगी इस्पेक्टर सहाब तुम कौन हो यह मेरा चोटा बेटा अज्जू है इतना बोलकर संभू दूसरे नव यूवक की और इसारा करते हुए बोला और यह मेरा बड़ा बेटा दरोगा है दरोगा तो क्या यह पुलीस में है आप भी क्या सहाब आपको यह पुलीस में लगता है इसकी सकल तो देखिए दूर से ही लफंगा मालूम पड़ता है अरे नहीं सहाब वो क्या है कि यह थोड़ा दबंग सौभाव का है डर की वज़ा से लोग इसे दरोगा कहते हैं संभू की बात सुनकर हवलदार बहादूर इंस्पेक्टर के कान में मुस्कुराते हुए धीरे से बोला सर ये जूट बोलता है इसकी लंबाई देखिए चार फुट का तो ये खुद ही है लोग इसे मजाक में दरोगा कहते होंगे बकवास पंद करो बहादूर आप तीनों लास की पहचान के लिए थोड़ी देर के लिए ही सही थाने में आ जाईएगा इतना कहकर इंस्पेक्टर विजे वहां से चला गया पिता जी आपको क्या लगता है पता नहीं अज्जू मुझे तो अब भी विश्वास नहीं हो रहा तुम दोनों थोड़ी देर बाद पहचान के लिए थाने में चले जाना तो क्या आप हमारे साथ नहीं आने वाले नहीं इस उम्र में मुझे में इतनी हिमत नहीं इतना कहकर संभू महां से चला गया कुछ देर बाद अज्जू और दरोगा अपनी बाइक से थाने की ओर चले गए मगर उनकी बाइक जैसे ही उस रोड पर पहुँची अचानक दिन एक काली रात में परिवर्तित हो गया यह क्या दरोगा भाई अचानक रात कैसे हो गई पता नहीं अज्जू कुछ तो कड़वर है बाइक पीछे की और गुमाव तभी एक तेज दुपान तेज हावा के साथ एक विरान जगा पर उन दोनों को उड़ा कर ले गया यह हम कहां आ गई दरोगा दरोगा आखे फार फार कर उस इलाके को गौर से देखने लगा तभी उसकी नज़र एक बंद ट्रांस्पोर्ट पर पड़ी यह तो महावीर की ट्रांस्पोर्ट है अज्जू क्या महावीर की ट्रांस्पोर्ट ऐसा कैसे हो सकता है तब ही उस काली रात में अज्जू और दरोगा के इर्दिगित कालत हुआ मंडराने लगा और देखते ही देखते वो कालत हुआ एक व्यक्ति के रूप में परिवर्टित हो गया उस वेक्ती को देखकर अज्जू और दरूगा की आँखे दहसत से फटी की फटी रह गए यह कैसे हो सकता है तुम तो मर चुके हो ना तुमने सही कहा मैं मर चुका हूँ मुझे मारने वाले कोई और नहीं बलकि तुम दोनों और तुम्हारे पिता थे तुम दोनों की जुबान मुझे महाविर चाचा कहते कहते नहीं ठकती थी मगर तुमने कुछ पैसो के लालच में अमावाश की रात में मेरी ही ट्रांसपोर्ट पर मुझे मौत के खाट उतार दिया हमें माफ कर दो हमें यहां से जाने दो महाविर चाचा इस रात को देखकर तुम्हें कुछ याद आया ऐसी ही वो रात थी जब तुम तीनों पाप बेटे ने मेरी गोली मार कर हत्या कर दी क्यूंकि तुम्हारे पिता को मुझसे बड़ा ट्रांसपोर्टर बनने का जुनून सवार था आज मेरा ड्रक तुम दोनों की लासे ट्रांसपोर्ट करके तुम्हारे पाप को भेट में जरूर देगा इतना बोलकर महाविर का चहरा पकल नीला पड़ गया और उसकी आँखे की पुद्लिया बिल्कुल सफेद हो गई कुछी च्छनों में वह सारा इलाका बहानक कुटों के रोने के आवाज से कुन जुठा अचानक अज्जू और दरोगा की आँखे पूट गई और उन दोनों के सरीर से बूरी तरह से कुन पहने लगा मालों की उन दोनों के सरीर को किसी ने कोलियों से चल्ली कर दिया हो वो दोनों एक दर्दनाक के साथ मृत होकर जमीन पर गिर परे उनके गिरते ही महावीर फिर से काले धुम में परिविर्थित होकर महा से गायब हो गया साम को थाने में इंस्पेक्टर विजय और हवलदार केस्ट के बारे में बाचित कर रहे थे सुभा से साम हो गई है संभू अभी तक आपके भतीजे की लास की शिनाकत के लिए संभू जी यहां नहीं आये पता नहीं कैसे रिस्तदार है अपने भतीजे की मौत के खबर सुनकर भी धाने नहीं आये तबी टेवल पर रखे हुए फोन की घंटी जंजना उठी इंस्पेक्टर विजे ने तुरंट फोन उठा लिया हलो मैं इंस्पेक्टर विजे बोल रहा हूँ फोन पर एक डॉक्टर की आवाज आई मैं डॉक्टर बोल रहा हूँ इंस्पेक्टर विजे आपके लिए एक अजीब सी खबर है कैसी ख़बर हमकी सन और उसकी पतनी का पोश्ट माटम कर ही रहे थे कि अचानक उन दोनों की लासे हमारी आखों के सामने अस्पताल से गायब हो गई क्या बकवास कर रहे हो डॉक्टर ऐसा कैसे संभो हो सकता है यही तो मेरी समझ में नहीं आ रहा की ऐसा कैसे हो सकता है या कैसे मुमकिन है इसलिए हमने आपको बताना सही समझा इतना कहकर खुन कट गया क्या हुआ सर डॉक्टर बता रहा था की पोश्ट माटम करते विए उन दोनों की लास एक्तम से गायब हो गई क्या बात कर रहे हैं आप ऐसा कैसे हो सकता है कुछ तो कड़बर जडूर है हवालदार लगता है अब मुझे संभू ट्रांसपोर्टर से अपने तरीके से बात करनी पड़ेगी चलो मेरे साथ इंस्पेक्टर विजय हवालदार के साथ सीधे संभू ट्रांसपोर्टर पर पहुँच गया इंस्पेक्टर और हवालदार को देखकर संभू पूरी तरह से चोग गए बोले क्या हुआ इंस्पेक्टर अब क्या बुरा समाचार लेके आये हो जब हमने तुम्हें लास की सिनाकत के लिए बुलाया था तुम थाने क्यूं नहीं आए ये कैसी बाते कर रहे हैं आप मैंने अपने दोनों बेटों को दो बाहर में ही थाने भेज दिया था क्या वो अभी तक ठाने नहीं पहुँचे नहीं हम सुभा से ठाने में इंदिजार कर रहे हैं ठाने तो अभी तक नहीं पहुँचा पर एक अजीब सी ख़बर मेरे कानों में जरूर आई है कैसी खबर किसन और उसकी पतनी किला से अचानक डॉक्टर की आँखों के सामने से गायब हो गई यह सब क्या माजरा है इंस्पेक्टर विजय की पात सुनकर संबू ट्रांस्पोर्टर पूरी तरह से चोग गया यह कैसी पात ही कर रहे हैं आप ऐसा कैसे हो सकता है वही तो मैं तुम से पूछने के लिए आया हूँ ऐसा कैसे हो सकता है इंस्पेक्टर विजय ने इतना कहा ही था कि तब ही एक तेजी से आता हुआ ट्रक संबू ट्रांस्पोर्टर के ठीक सामने आकर रुक गया इंस्पेक्टर विजय ने जैसे ही ट्रक की ड्राइविंग सीट पर नजट डाली उसकी आँखे दहसत से फटी की फटी रह गई उसने देखा कि ड्राइविंग सीट पर कोई नहीं था क्या हुआ साहब आपके आँखों में ये डर कैसा हवलदा ड्राइविंग सीट पर कोई मौजूद नहीं है फिर ट्रक कौन चला रहा था ट्रक को देखकर संभू पूरी तरह से कापने लगा हवलदार इस ट्रक की तालासी लो हवलदार ने जैसे ही ट्रक को पीछे से खुला तो अंदर कद्रिस से देखकर वा पुरी तरह से सहम उठा अंदर चार लासे बुरी बुरी अवस्था में परी हुई थी उन लासो को देखकर संभू फूट फूट कर रोने लगा अरे ये दो लासे तो तुम्हारे बेटों की है और बाकी दो लासे तो उन दोनों की है जिनका सुभा एक्सिडेंट हुआ था मैंने इन दोनों लासों को ही तो कोश्ट मार्टम हाउस में भिजवाया था और डाक्टरों के आखे को सामने से नहां से गायब हो गई थी यह ट्रक के अंदर कैसे आई और तुम्हारे बेटों को किष्णे मारा आखिर यह सब हो क्या रहा है इस्पेक्टर विजए ने इतना कहा ही था कि तभी शिर से वही कालद हुआ उन सब के इर्दगिर्द मन राने लगा और देखते ही देखते वह कालद हुआ महावीर की रूप में परिवर्तित हो गया महावीर को देखकर संबू डर से थर्थर कापने लगा अपने सामने इस तरिस से को देखकर इस्पेक्टर विजए और हवलदार भी अंदर से काप कर रह गए मुझे देखकर काप क्यों रहे हो संबू उस रात तो बहुत ही दिलेर बन रहे थे जिस रात तुमने और तुम्हारे इन दोनों पेटों ने मेरी गोली मार कर हत्या कर दी थी और तुम्हारे भतीजे किसन ने अपनी पत्नी रस्मी के साथ मिलकर मेरी ट्रांसपोर्ट के पीछे उस अंधे कुए में फेक दिया था मुझे मुझे माफ कर दो मैं लालज में आ गया था मुझे में तुमसे बड़ा ट्रांसपोर्टर बनने का जुनूल सवार हो गया था लेकिन तुम तो मर चुके हो तुम वापस कैसे आ गए जिस रात तुमने मेरी हत्या की वो रात काली अमावश की रात थी और जिस अंधिक हुए में मेरी लास फेकी गई वो कुआ सापित था मेरी आत्मा बदला लेने के लिए तड़ब उठी इतना बोलकर महावीर का चहरा फिर से बिहानक हो गया और अचानक संभू के सरीर के पर घच्चे उड़ गए महावीर एक काले धुए के साथ महां से गायब हो गया सब कुछ इतनी जल्दी में हुआ कि इंस्पेक्टर और हवालदार को कुछ सोचने समझने का मौका ही नहीं मिला सर ये क्या था सायद किसी निर्दोश ट्रांसपोर्टर ने अपने उपर किये गए अत्यचार की सजा भूतिया ट्रांसपोर्टर बनकर इन हत्यारों को दे दी लेकिन सर हम रिपोर्ट में क्या दर्ज करेंगे यही कि इन पांचों को कोई ट्रक को चल कर चला गया और इंस्पेक्टर विजय ने यही किया और फाइल को बंद कर दिया और आज भी इंस्पेक्टर विजयुज घटना को नहीं भूले तो दोस्तो ये कहानी आप लोगों को कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताए ऐसी और भी कहानिया सुनने के लिए हमारे चैनल स्टोडी हंगर को सबस्क्राइब करें थैंक यू